हेलो दोस्तों, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wanderfull garden. दोस्तों, आप देख रहे हैं बहुत प्यारा सा ये प्लांट, इसका नाम है callisia fragrans. और दोस्तों, इस प्लांट को और नामों से भी जाना जाता है। दोस्तों, ये एक Octopus की तरह लगता है देखने में, तो इस प्लांट को Octopus plant भी बोला जाता है और basket plant भी इस प्लांट को बोला जाता है। और Chain plant, दोस्तों इस प्लांट को Chain plant इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके जो रनर्स निकलते हैं वो एकदम चेन की तरह निकलते हैं। मैं एक क्लिप आपको दिखाती हूँ, हालांकि मेरा प्लांट छोटा है, अभी इसमें कोई रनर्स आए नहीं हैं। देखिए दोस्तों, इस तरह के जब ये रनर्स लटकते हैं नीचे की साइड तो इसको Chain plant भी बोला जाता है। नर्सरी में अगर आप इसे Chain plant के नाम से भी मांगेंगे तो आपको बहुत ही आराम से ये प्लांट मिल जाएगा। गाइस, ये प्लांट बास्केट में बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है देखने में, क्योंकि जब ये बास्केट में लगता है और इसकी रनर्स चारों तरफ लटकती हैं तो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। लेकिन मेरा प्लांट गाइस अभी इतना बड़ा नहीं है, छोटा है अभी मेरा प्लांट, क्योंकि ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किए थे और मेरे प्लांट को सिर्फ तीन चार मंथ ही हुए हैं मेरे पास आए हुए, इसीलिए अभी इनमें कोई रनर्स आपको देखने के लिए नहीं मिल रही हैं। जैसे दोस्तों Octopus चारों तरफ को फैला हुआ रहता है, उसकी जो हर एक आ, कह सकते हैं कि हाथ पैर निकले हुए होते हैं, वैसे ही ये प्लांट भी चारों तरफ फैल जाता है। इसकी जो रनर्स होती हैं, इतनी एक बार रनर्स जब निकलने लग जाती हैं तो दोस्तों ये प्लांट हमारा इतना फैल जाता है और कह सकते हैं इसे इजी टू ग्रो प्लांट है, ज़्यादा हमारी केयर मांगता नहीं है, नहीं हमें इसे ज़्यादा केयर करनी नहीं पड़ती। और तो दोस्तों आज हम इसकी बात करेंगे कि हमें इसे किस तरीके की सोइल में लगाना है, इसको किस तरीके की हमें सनलाइट देनी है, वाटरिंग कैसे करनी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इस प्यारे से प्लांट की बात करने वाले हैं, तो आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। अगर आपके पास ये प्लांट है या आप नर्सरी से ख़रीदना चाहते हैं तो आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस, अगर ये प्लांट आपको कहीं दिखाई देता है तो आप इसकी छोटी सी कटिंग मांग सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये कटिंग से बहुत आराम से ग्रो होने वाला प्लांट है। और दोस्तों इसकी जो हर एक नोड होती है ना, वहाँ से इसके रूट्स निकलती हैं। आप देख पा रहे होंगे कि मेरे प्लांट की रूट्स कितनी मिट्टी को टच कर रही हैं, ऊपर से आके टच कर रही हैं, क्योंकि हालांकि बहुत जगह हम देखते हैं कि रूट्स जो होती हैं वो मिट्टी के अंदर होती है, लेकिन कुछ प्लांट्स की रूट्स हर एक नोड एरिया से निकलती है। इसका भी दोस्तों यही है, हर एक नोड एरिया से इसकी रूट्स निक-, रूट्स निकलती हैं। और दोस्तों इसे अगर नोड एरिया से हम इसकी कटिंग करके अगर मिट्टी में लगा देते हैं तो ये बहुत आराम से ग्रो हो जाता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब मैं इस प्लांट की कटिंग लाई थी, इसमें कोई रूट्स नहीं थी।
सिर्फ ये एक बहुत छोटा सा प्लांट था, ये तो काफ़ी बड़ा हो चुका है। जिस वक्त मैं इसको लेकर आई थी तब मैं वीडियो शूट नहीं करती थी, नहीं वरना मैं आपको दोस्तों वीडियो शूट करके ज़रूर दिखाती। इसमें कोई रूट्स नहीं थी, मैंने फिर भी इसको ला करके बहुत अच्छे इसकी केयर करी, मिट्टी में लगा दिया और इसमें अब आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें रूट्स बने हैं। और दोस्तों अगर Chain plant की कोई भी कटिंग टूट करके किसी पोट में गिर जाती है तो ये वहीं पर ही मिट्टी से टच होते ही धीरे धीरे रूट्स बनाने लग जाता है और ये वहीं पर ग्रो हो जाता है। ये इतना इजी टू ग्रो प्लांट है। दोस्तों अगर आप इस प्लांट को ख़रीदना चाहते हैं तो बेशक होके इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कीजिए, क्योंकि दोस्तों ये देखने में इतना ब्यूटीफुल लगता है और इसकी जो लीफ होती है ना वो इतनी बड़ी होती हो जाती हैं। हालांकि मेरा प्लांट बहुत छोटा है, लेकिन मैंने इसकी काफ़ी बड़े-बड़े प्लांट्स देखे हैं जो कि देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसे ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। आप इसे छोटे से पॉट में भी अगर ग्रो करना चाहते हैं तो बहुत आराम से ग्रो कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जब मैं इस प्लांट को लाई थी तो मैंने जो हमारे घर में जो वेस्ट कप होते हैं टूट जाते हैं, मैंने अपने प्लांट को वहीं पर ही ग्रो किया था और फिर मैंने जब ये थोड़ा सा बड़ा हुआ तब मैंने इसको पॉट में शिफ्ट किया था। तो दोस्तों अगर मैं चाहूँ तो इस पॉट में ही अपने प्लांट को लगा के रख सकती हूँ। ये काफ़ी बड़ी ग्रोथ भी ले लेगा, तब भी हमारे प्लांट को कोई दिक्कत नहीं होगी, ये इसमें आराम से चलता रहेगा। दोस्तों इस प्लांट को मैं विंटर में लेकर आई थी कटिंग से, और मैं नर्सरी से ही लेकर आई थी क्योंकि मैंने माली भैया से मांगा था इस प्लांट को, उनके पास नहीं थे, उन्होंने इसके छोटे-छोटे रनर्स लगाए हुए थे, तब उन्होंने मुझे दस-दस रुपये में ये दो प्लांट दिए थे और मिट्टी में भी नहीं लगे हुए थे, सिर्फ वो लगा ही रहे थे मिट्टी में। तब मैंने उनसे ऐसे ही मांग लिया था, उन्होंने मुझे यूं ही दे दिए थे और मैं ऐसे ही लाकर इसको लगाया जब। तो दोस्तों तब विंटर चल रही थी और विंटर में ज़्यादा मेरा जो ये वाला प्लांट होता है मैंने इसमें ख़ास ग्रोथ नहीं देखी, लेकिन जैसे ही मौसम में चेंजिंग हुई, समर स्टार्ट हुई, तो दोस्तों मेरे प्लांट ने ऐसी ग्रोथ दिखाई कि काफ़ी अच्छा चला मेरा प्लांट और जब से मेरा प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है। गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं हम अपने पॉटिंग सॉइल की, क्योंकि दोस्तों किसी भी प्लांट के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ रहती है हमारे प्लांट की मिट्टी। अगर हमारी मिट्टी में ही जान नहीं होगी तो हमारा प्लांट बिल्कुल भी अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगा, चाहे आप उसे कितना भी हवा पानी धूप दे दीजिए, लेकिन क्योंकि वो ही हमारे प्लांट का बेस होता है। हमारा कोई भी प्लांट का न्यूट्रिएंट्स लेने का तरीका दोस्तों वहीं से शुरू होता है। तो दोस्तों हम लेंगे एक हिस्सा गार्डन सॉइल, चाहे वो हमारी कोई सी भी गार्डन सॉइल हो, और एक हिस्सा ही लेंगे हम सैंड, एक हिस्सा लेंगे हम कोकोपीट और एक हिस्सा लेंगे हम वर्मी कंपोस्ट। गाइस अगर आप वर्मी कंपोस्ट नहीं ले सकते तो आप घर की बनी हुई जो लीफ खाद होती है आप वो भी ले सकते हैं। दोस्तों वैसे तो अगर आप इसे सिंपल अपने गार्डन सॉइल में भी लगा देंगे तो भी ये बहुत खुशी से चलता रहेगा, लेकिन फिर भी दोस्तों, हम थोड़ी बहुत अगर इसकी केयर करना चाहते हैं, क्योंकि चलता तो ये वैसे भी रहेगा, अगर हम थोड़ा बहुत और इसकी खाद पानी अच्छा दे देंगे तो दोस्तों ये हमारे प्लांट की ग्रोथ और अच्छे से दिखाएगा। और मैंने अपने प्लांट में नोटिस किया है दोस्तों, जब मैंने इसकी कटिंग ला के लगाई थी बहुत छोटे थे बाद देखो दोस्तों मैंने इसी तरीके की सोइल तैयार करके अपने प्लांट को ग्रो कराया है और मुझे लगता है आज मेरा प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम सनलाइट की कि हमें अपने Chain plant को किस तरीके की सनलाइट देनी है। गाइस अगर विंटर का समय चल रहा है तो हम अपने प्लांट को तेज़ धूप में भी रख सकते हैं। हालांकि विंटर में तेज़ धूप तो निकलती नहीं है, लेकिन जैसे भी निकलती है फिर भी हम अपने प्लांट को रख सकते हैं विंटर वाली धूप में। लेकिन समर की धूप में दोस्तों हम अपने प्लांट को तेज़ धूप में नहीं रखेंगे, तब हम अपने प्लांट को सेमी एडीए में रखेंगे दोस्तों, जहाँ पे सिर्फ हमारे प्लांट को या तो मॉर्निंग की लाइट पड़े, सनलाइट, या ऐसा हो कि दिन भर की अच्छी इसको लाइट मिले। ऐसा नहीं है कि हम इसे बिल्कुल छाया में ले जाके रख दें, वो तब भी हमारा प्लांट अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगा। लेकिन दोस्तों हमें अपने प्लांट को ऐसी जगह ज़रूर प्लेस करना है जहाँ पे इसे दिन भर की सनलाइट मिलती रहे, लेकिन तेज़ धूप ना मिले। गाइस अगर आप इसको समर में तेज़ धूप में रख देंगे या ऐसी जगह पे रख देंगे जहाँ पे इसे तीन चार घंटे की धूप मिल रही है, तो आपके प्लांट की जो लीफ है वो मुड़ने लगेंगी और उसके नीचे से जो कॉर्नर वाली लीफ है, आप देख सकते हैं मेरी लीफ हो रखी है, हल्की सी ब्राउन ब्राउन होने लगेगी। क्योंकि दोस्तों मेरा जो ये प्लांट है ये मैंने ऐसी जगह पे ही रखा हुआ है जहाँ पे इसको ग्रीन नेट के नीचे है, कहने का मतलब है, लेकिन फिर भी धूप वगैरह इसको मिलती रहती है। क्योंकि दोस्तों मेरे यहाँ पे ऐसी कम, बहुत कम जगह है जहाँ छाया आती हो। तो अब बात कर लेते हैं वाटरिंग की। तो दोस्तों पानी एक ऐसी चीज़ होती है जो अगर ज़्यादा पड़ता है तो हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है। और मैक्सिमम जो मैंने देखा है, ज़्यादातर जो हमारे प्लांट्स ख़राब होते हैं वो ज़्यादा वाटरिंग की वजह से ही होते हैं। तो दोस्तों हमारा कोई भी प्लांट हो, कोई भी, आप सबकी जो सोइल तैयार करें ना, वेल ड्रेन सोइल तैयार करें, आपका प्लांट बिल्कुल भी नहीं मरेगा। देखिए दोस्तों अगर हमारे प्लांट में पानी की कमी हो जाती है तो हम फिर भी क्या कर सकते हैं, अपने प्लांट को पानी दे सकते हैं, वो थोड़ी देर बाद ठीक हो जाएगा। क्योंकि वो हमें बता देते हैं कि लीफ हल्की सी झुकी झुकी गिरी गिरी सी दिखने लग जाती है, तो हम भी समझ जाते हैं देख के कि प्लांट में पानी की कमी हो रही है। लेकिन अगर ओवर वाटरिंग हो जाती है तब प्लांट को बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आप अपने प्लांट की, कोई भी प्लांट की अगर आप सोइल तैयार कर रहे हैं तो वेल ड्रेन सोइल तैयार करें। इस तरीके की सोइल तैयार करें कि आपने पानी डाला और वो नीचे से ड्रेन आउट हो जाए। देखिए दोस्तों अगर हमारा प्लांट ज़मीन में लगा हुआ है तब कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा पानी भी डल जाता है तो आपको तो पता ही है ज़मीन है वो इधर उधर सोख ही लेगा पानी को। लेकिन जब बात आती है हमारे पोट की, अगर पोट में ओवर वाटरिंग हो जाती है तो दोस्तों पानी हमारी मिट्टी में ही रह जाता है। जितना निकलना होता है उतना तो निकल ही जाता है, बाकी एक्स्ट्रा पानी हमारी मिट्टी में ही रह जाता है, तब बहुत दिक्कत हो जाती है, क्योंकि वो तब हमारा प्लांट की रूट्स गलने लग जाती हैं, स्टैम्प गलने लग जाती हैं। ऐसे तो दोस्तों ये काफ़ी हार्डी प्लांट है, पानी में तो हल्का फुल्का भी रह जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी फंगल इन्फेक्शन का प्रॉब्लम हो जाता है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आपकी जो प्लांट है वो ज़्यादा वाटरिंग की वजह से गल चुका है उसकी रूट्स और आपका प्लांट लैगी लैगी सा हो गया है, तो आप फिर भी ना घबराएं। आप अपने प्लांट की नीचे से कटिंग करके आप कहीं दूसरी जगह पे लगा सकते हैं अच्छी सोइल बना के। बस वाटरिंग का फिर भी ध्यान रखिएगा। कुछ टाइम बाद देखेंगे आपका प्लांट ग्रोथ करेगा और उसमें रूट्स आ जाएंगी। Hanging Basket के लिए दोस्तों ये काफ़ी बेस्ट प्लांट है। और गाइस वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। थोड़ी बहुत भी आपको अगर यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। बाय।